तो चलिए फ्रेंड्स, आज मैं आपको ले चलती हूँ अपने घर के पास वाले सब्जियों वाली खेत में, जो कि घर के एकदम ठीक पास में है और इसमें एकदम हरी हरी सब्जियाँ लगी हुई हैं, एकदम फ्रेश ताज़ी सब्जियाँ। तो यहाँ पे मुझे बहुत ही अच्छा नेनुआ लगा, तो मैं फटाफट से नेनुआ तोड़ने लगी। तो अभी मैं नेनुआ तोड़ना स्टार्ट ही की थी, तब तक मुझे दो प्यारे प्यारे बहुत ही खूबसूरत पक्षी दिखे। इनको देखकर मन खुश हो गया। आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि इन पक्षियों का क्या नाम है। मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताती हूँ कि इनका क्या नाम है। तो पक्षी कुछ समय तक बैठे थे, उसके बाद उड़ गए। तो फिर से मैं नेनुआ तोड़ना स्टार्ट कर दी, मतलब फिर से मैं नेनुआ तोड़ने लगी। और मैं आपके लिए इसी नेनुआ से बहुत ही अमेजिंग एक सुपर डिलीशियस रेसिपी बनाना बताऊंगी, जो आप सभी को बहुत पसंद आएगा। तो यहाँ पे मुझे जितना समझ में आया, जितना मुझे नेनुआ दिखा उतना मैं तोड़ ली। अब चलते हैं घर। तो घर आकर सबसे पहले मैंने नेनुआ को अच्छे से पानी से धो लिया था, ताकि इसमें जो भी खेत का धूल मिट्टी लगा हो अच्छे से साफ हो जाए। तो चलिए अब बनाते हैं इसकी देसी स्टाइल में बहुत ही अमेजिंग एक सुपर डिलीशियस रेसिपी, जो आप सभी को बहुत पसंद आएगी। और इस रेसिपी को मैंने अपने मम्मी से सीखा है। तो जब भी मैं गांव आती हूँ अपने मम्मी से अच्छी अच्छी रेसिपी सीखती हूँ और आप लोगों से शेयर करती हूँ, जो आप लोगों को बहुत पसंद आती है। तो आज मैं अपने मम्मी से सीखी हूँ कि नेनुआ की हेल्दी तरीके से बहुत ही टेस्टी सब्जी कैसे बनाते हैं। तो मम्मी ने बताया चलो इसमें क्या है, फटाफट से इसको बना लो। तो मैं फटाफट वीडियो शूट करने लगी और मम्मी मुझे बताती गई। तो मम्मी जब भी मैं गाँव आती हूँ ना, साइड में बैठी रहती हैं और वीडियो मैं शूट करती रहती हूँ और वो बताती रहती हैं। तो सबसे पहले मैंने जो खेत में से नेनुआ तोड़कर लाया था उसमें से एक किलो नेनुआ ले लिया है। उसके बाद मैं देखिए इस तरीके से नेनुआ के पहले दोनों एंड पार्ट कट करके हटा दे रही हूँ। उसके बाद इसे अच्छे से छील ले रही हूँ। तो इस रेसिपी को हमें नेनुआ को छील करके बनाना, मतलब इसका छिलका हमें यूज नहीं करना है। छिलका इस रेसिपी में अच्छा भी नहीं लगेगा और ये हमारे हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद भी नहीं है, उल्टा नुकसान ही करेगा। तो इसलिए नेनुआ का पूरा छिलका हटा देना है। तो सभी नेनुआ को मैंने छील करके देखिए अच्छे से पानी से धो लिया है एक बार और, ताकि नेनुआ का जो भी हल्का सा छिलका के ऊपर डस्ट वगैरह लगा हो अच्छे से साफ़ हो जाए। तो चलिए अब हम इसे कट कर लेते हैं। तो नेनुआ को देखिए पहले हम इस तरीके से दो भाग में कट कर लेंगे, फिर एक भाग ले करके ऐसे तीन चीरा लगाएंगे, यानी कि इसको चार भाग करेंगे। फिर इस तरीके से पतले पतले लंबाई में स्लाइस कर लेंगे। तो इस तरीके से नेनुआ को कट करने से सब्जी जल्दी कट जाती है और देखने में भी काफ़ी सुंदर लगती है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने सभी नेनुआ को कट कर लिया और आप देख सकते हैं सभी पीसेज एक बराबर हैं, है ना। तो चलिए अब हम चलते हैं कुकिंग के प्रोसेस में। अब एक कढ़ाई में ले लेंगे एक बड़ा चम्मच तेल और तेल को पहले अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म होने पर इसमें डाल देंगे दो चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन और चार से पाँच बारीक कटी हुई हरी मिर्च। साथ ही में डाल देंगे एक बड़े साइज़ के प्याज को लंबाई में स्लाइस करके। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम टू हाई रखेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का कलर बढ़िया से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो लीजिए फ्रेंड्स, प्याज हमारा बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है। आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो गया है, है ना। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक छोटे साइज़ के टमाटर को छोटे छोटे पीसेज में काट करके अच्छे से मिला लेंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे ताकि टमाटर का कच्चा फ्लेवर पूरी तरह से ख़त्म हो जाए। इसे बीच बीच में चलाते रहिएगा ताकि टमाटर चारों तरफ अच्छे से फ्राई हो।
तो दो मिनट हो गए मुझे टमाटर को फ्राई करते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गया है। देखिए हल्का सा सॉफ्ट भी हो गया है और प्याज का कलर थोड़ा सा और डार्क हो गया है।
अब हम गैस का फ्लेम
फ्लेम एकदम लो रखेंगे और इसमें डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर और अच्छे से मिला लेंगे। फिर इसमें डाल देंगे कलर के लिए आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये तीखा कम होता है और इससे सब्जी का कलर बहुत अच्छा आता है। इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। फिर इसमें डाल देंगे कटे हुए नेनुआ। तो फ्रेंड्स हमारे यहाँ मतलब हमारे उत्तर प्रदेश में इस सब्जी को नेनुआ और घेवड़ा बोलते हैं। आपके वहाँ क्या बोलते हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे मैंने सभी नेनुआ को डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, इन सभी चीज़ों के साथ इसे अच्छे से मिला लेंगे और ढक करके मीडियम फ्लेम पर पाँच मिनट तक पकाएंगे। पाँच मिनट के बाद ढक्कन हटाएंगे और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये कितने बढ़िया से सॉफ्ट हो गए हैं और इसमें से पानी रिलीज होने लगा है। तो इसे एक बार और अच्छे से चला लेंगे और अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और साथ ही में डाल देंगे एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब इन दोनों को अच्छे से मिला लेंगे। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम टू हाई रखेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे ढक करके 12 से 15 मिनट तक पकाएंगे। तो नेनुआ जैसे जैसे पकती जाएगी वैसे वैसे इसमें से पानी रिलीज होगा, उसी से नेनुआ खूब अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी, यानी कि गलकर एकदम से कम हो जाएगी।
तो
एक किलो नेनुआ में आधा चम्मच नमक एकदम परफेक्ट जाता है, यानी कि स्वाद अनुसार एकदम परफेक्ट होता है। तो हमने एकदम फ्रेश ताज़े नेनुआ का इस्तेमाल किया है ना, तो देखिए कितना सारा इसमें से पानी रिलीज हो रहा है। तो अगर आप एकदम फ्रेश ताज़े नेनुआ का इस्तेमाल करेंगे तो इसी तरीके से इसमें खूब सारा पानी रिलीज होता है। तो यही इसका साइन है। अगर आप बाज़ार से नेनुआ खरीद कर ला रहे हैं, उसमें से पानी नहीं निकलता है ज़्यादा, तब समझ आइएगा कि आपका नेनुआ कई दिनों का तोड़ा हुआ हो, यानी कि फ्रेश नेनुआ नहीं है। और ऐसे अगर पानी रिलीज होता है तो आपका नेनुआ एकदम से ताज़ा और फ्रेश है।
तो मैं इसे
पकाते समय दो से तीन मिनट के गैपिंग पर ढक्कन हटाकर चलाते रह रही हूँ ताकि ये चारों तरफ बढ़िया से कुक हो और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स नेनुआ हमारा फिफ्टी परसेंट तक कुक हो गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे बढ़िया सा फ्लेवर और खुशबू के लिए एक मुट्ठी कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया। इसे अच्छे से मिला लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर इसे ढक करके पाँच से छः मिनट तक पकाएंगे। मतलब टोटल नेनुआ को हमें बारह से पंद्रह मिनट तक पकाना है। तो टोटल बारह से पंद्रह मिनट हो गए मुझे इसे पकाते हुए। और ये लीजिए फ्रेंड्स, वाह लुक एट this friends, हमारी सुपर से भी ऊपर टेस्ट वाली बहुत ही हेल्दी टेस्टी nenua ki sabji बन के रेडी है, एकदम नए तरीके से नए टेस्ट में। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो देखिए ना फ्रेंड्स, इसे बनाना कितना आसान है और खाने में इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगता है। एक बार इस रेसिपी को ट्राई करना फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपकी फेवरेट हो जाएगी।
तो
nenua ki sabji तो आपने हज़ारों बार बनाई होगी और अनेकों बार खाई होगी। सिर्फ एक बार इस देसी स्टाइल से nenua ki sabji बनाकर देखना फ्रेंड्स, उंगलियों के साथ पूरी प्लेट भी चाट जाएंगे, इसकी गारंटी देती हूँ। तो फ्रेंड्स रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
चलिए
चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि नेनुआ तोड़ते समय खेत में मुझे कौन सा पक्षी दिखा।
तो फ्रेंड्स
जब मैं नेनुआ तोड़ रही थी ना तो बहुत ही प्यारे प्यारे बिल्कुल मन को मोह लेने वाले सारस दिखे।
पास से देखकर बहुत ही खूबसूरत लग रहे थे, तो मैं इन्हें देखते ही रह गई और मैं सोची थोड़ा सा कैमरे में कैप्चर कर लूं और आप लोगों को भी दिखाऊं। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको आज की वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें।